दोस्तो इस्तरी टू के पोस्ट क्रेडिट सीन यानि की क्लाइमेक्स में ऐसा सर्प्राइज पैकेज है कि आप लोग होगे होश उट जाएंगे दोस्तो इस्तरी टू के क्लाइमेक्स पोस्ट क्रेडिट सीन में अक्से कुमार एक सूपर विलन बने हुए है अक्से कुमार का basic introduction है यानि कि history 2 के जो सरकटा villain है history 2 में उसका सामना करने वाले है अक्से कुमार यानि कि उसका कुछ relation है अक्से कुमार के साथ super villain बने हुए है छोटा सब 5 से 10 मिन्ट का cameo है अक्से कुमार का history 2 में जो की full role होने वाला है history 3 में यानि कि अक्से कुमार की शिर्फ और शिर्फ entry हुई है history 2 में इस universe में history 2 के climate से history 3 में अक्से का full role होने वाला है जो कि एक super villain का role कर रहे है अक्से कुमार एक बहुत बड़े villain के role में दिखाई देंगे अक्से कुमार इस universe में जो भेडिया history 2 history 1 का जो horror universe है इसमें अक्से कुमार की villain के तोर पर entry हो गई है जिसकी पहली जनलक super villain के तोर पर history 2 के climate post credit scene में हमको देखने को मिल जई है आप लोगों ने अगर अक्से कुमार का ये screen presence नहीं देखा है तो दोस्तो अगर आप लोगों ने अक्से कुमार ये entry history 2 के climate में नहीं देखी है तो आप लोग बहुत बड़ा action package मिस कर रहे है अक्से कुमार को देखने क लिए अगर आप लोगों ने इस तरी टू नहीं देखे है तो जन्दी करिए क्योंकि अक्से कुमार शूकर विलन बन चुके है इस तरी टू में